बहुत तेजी से बन रहा है रंडबीर कपूर, नीतु कपूर, आलिया भट और राहा कपूर का नया घर जल्द अपने नय घर में शिफ्ट होने वाला है रिशी कपूर का परिवार कहा जा रहा है साल 2023 के दिसम्बर तक रंबीर और आलिया भाट अपने नए घर में रहना शुरू कर देंगे इन दूने रंबीर आलिया के सपनों का घर में काम जोरो पर चल रहा है बानरा के पाली हेल इलाके में नीतू और इशिकपूर के बंगले क्रिशना राज को तोड़ कर 15 मंजिला इमारत मनाई जा रही है यो तो इस बल्डिंग के 15 मंजिल बनने में 6 साल का लंबा वक्त लगेगा हलाके इमारत का पाच फ्लोर बनकर तयार है और ये पाच मंजिले का पूर परिवार के लिए होगी जानकारी के मताबग इसमें एक मंजल नीतू का पूर के लिए होगी दूसरे फ्लोर पर अनबीर और आलिया अपनी बेटी के साथ रहेंगे कहा ये भी जा रहा है कि तीसरा फ्लोर उनकी बेटी रहा के लिए होगा ताकि जब बड़ी हो जाए तो उसे अपना पूरा स्पेस मिले वहीं चोधा फ्लोर अनबीर की बहन रिधिमा और उनकी बेटी के लिए है बाकी एक फ्लोर पर रनबीर ओफेस, स्वमिंग पूल, जिम, एक ओपेन एयर, एमफी थेटर और तमाम मौडन सुविधाय होंगे रनबीर आलियो और नीतु के घर में दिवंगत रिशी कपूर को समर प्रते कमरा होगा रनबीर और नीतु ने रिशी कपूर की सभी यादों को संजो कर रखा है उनके पसंदीदा कुर्सी से लेकर उनके बुक शेल्फ तक रिशी कपूर से जोड़ी कई आदे उस कमरे में संजो कर रखी जाएंगी वहीं इस इमारत की बाकि दस मंजिलों को बेच दिया जाएगा यहाँ इतनी ज़्यादा जगा है कि यह एक हाई राइज अपार्टमन जैसा होगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस बिल्डिंग की बाउंडरी वॉल बनना बाकी है वहीं इंटीरियर का काम भी शुरू हो चुका है ऐसे में रंबीर आलिया बार बार अपने अंडर कंस्रक्शन घर में जा रही है और वहां का इंटीरियर वॉर्क देख रहे है कुछ दिनों पहले कपल अपनी शादी की साल घरा पर इस नए घर के कंस्रक्शन को देखने के लिए पहुचे थे वहीं रंबीर का पूर की मा नितु का पूर भी यहां लगातार आती रहती है कही बार नितु के साथ आलिया को भी आते देखा गया है आलिया ने इस घर के डिजाइन में काफी रुचे दिखाई है घर का इंटीरियर भी उनके हिसाब से ही हो रहा है इस दोरान रंबीर की माम नितु भी अपने दोनों बच्चे को घर बनाने से जोड़ी तमाम नई जानकारिया और अनुभव के हिसाब से गाइड करती रहती है बतादे से मारत में काम थोड़ी देर से शुरू हुआ क्योंकि इस पर पहले बैन लग गया था स्टे हटने के बाद यहां दुबारा काम शुरू हुआ बतादे नितु कापूर और रिशी कापूर ने साल 1980 में मंबे की बानरा इलाके में घर खरीदा था रिशी कापूर ने बंगले का नाम अपने माता पिता के नाम पर कृष्णा राज रखा था इसी बंगले से उनकी बेटे रिधिमा की शादी हुई थी उनका घर काफी आली शान हुआ करता था, बंगले के आसपास बड़ा सा गार्टन और स्विमिंग पूल भी था रिशी और नीतू ने अपने बंगले को तोड़ कर एक 15 मंजल इमारत बनाने का सोच और फिर इस पर काम शुरू हो गया साल 2018 में कृष्णा राज बंगले को गिरा कर वहां 15 मंजल इमारत बनाने का काम शुरू हो गया कंस्ट्रक्शन वर्क के वजह से नीतू कपूर पिछले पाथ सालों से किराय के घर में रह रही है वहीं रंबीर का पूरा अलिया भट के साथ वास्तू अपार्टमेंट पर रहते हैं लेकिन कुछ समय बाद नीतू का पूर रंबीर का पूरा अलिया भट अपने कृष्णा राज खर में शिफ्ट हो जाएंगे ब्यूर रिपोर्ट E24 अजये चे बाद राजान पने को अवेश्यक रेक साथ वास्तू जाज़े पने का ओड़ार्टमेंट रचार्टमेंट रंपने का पूरा उंपार्टमेंट रंचे का उपकत में रहादे हैं